चलो दोस्तों, शुरू करते हैं चालाक ठग। बहुत ही अच्छी कहानी है दोस्तों ये ये मैंने पहले भी लोड की थी, लेकिन वो सही आवाज़ में नहीं थी, कम आवाज़ थी उसमें, इसलिए इसे दोबारा डाल रहा हूँ। नए सब्सक्राइबर भी इसे अब दोबारा पढ़ लेंगे। ध्यान से सुनना बहुत ही अच्छी है। बहुत समय पहले किसी नगर में सोमदत्त नाम एक ठग अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहा करता था। उसके पिता का बहुत समय पहले ही देहांत हो चुका था। अतः सोमदत्त काफ़ी समय समय से होगी, काफ़ी समय से ठगी के काम से ही अपना और अपनी माँ का गुजर बसर करता जा रहा, करता आ रहा था। एक दिन जब सोमदत्त ने अपनी माँ को बहुत उदास बैठे देखा तो, माँ मेरी अच्छी माँ, आज तो इतनी उदास क्यों है? क्या मुझसे कोई भूल हुई है अथवा घर में तुझे कोई कष्ट है? ऐसी कोई बात नहीं है बेटा, मेरी उदासी का कारण तो कुछ और है। छोड़, तू जानकर क्या करेगा? नहीं माँ, तू मुझे बता, मैं हर संभव प्रयास करके तेरी उदासी दूर करने का प्रयत्न करूँगा। तो सुन, मेरी उदासी का एक ही कारण है, वह यह कि मेरे मरने के बाद तू किस प्रकार भोजन बनाकर खाएगा, कौन तेरी देखभाल करेगा? यदि मेरे सामने ही तेरे लिए रोटी बनाने वाली आ जाती तो अच्छा होता, लेकिन तू है कि मेरी कभी कुछ सुनता ही नहीं। यदि तेरी उदासी का कारण सिर्फ यही है तो तू चिंता मत कर, मैं चिंता मत कर, मैं वादा करता हूँ कि जल्दी ही तेरे लिए एक सुंदर सी बहू ले आऊँगा। सच बेटा? हाँ माँ। अब तू झटपट खाना दे, मुझे धंधे पर जाना है। तू हाथ मुंह धो बेटा, तब तक मैं तुझे खाना परोसती हूँ। शीघ्र ही माँ ने उसके आगे खाना परोस दिया। वाह माँ, आज तो तूने बड़ा ही स्वादिष्ट भोजन बनाया है, लगता आज काफ़ी तगड़ा माल हाथ लगेगा। और पेट भर भोजन करने के पश्चात सोम ठगी करने के लिए घर से निकल पड़ा। बेटा अपना ध्यान रखना, कोई खतरनाक काम मत करना। तू जरा भी चिंता न कर माँ, खतरा तो तेरे बेटे के निकट भी नहीं फटकता। चलते चलते वह एक शराब के पास पहुंचा। मुझे एक अच्छा और कीमती हार चाहिए सेठ जी, क्या आपके पास मिलेगा? हाँ हाँ, क्यों नहीं श्रीमान, आप बैठिए, मैं अभी दिखाता हूँ। वह लगता है खूब तगड़ा ग्राहक है, इससे कम से कम सप्ताह भर की कमाई जरूर हो जाएगी। शीघ्र ही सेठ ने उसे बहुत से कीमती और सुंदर हार दिखा डाले, जिनमें से सोम ने एक पसंद किया। इस हार की क्या कीमत होगी सेठ जी? केवल दस हजार रुपये श्रीमान जी। ठीक है, यह लो दस हजार रुपये और इसकी रसीद लिख दो। अभी लीजिए श्रीमान। सेठ ने रुपये लेकर तुरंत उसे रसीद लिख कर दे दी। यह लीजिए रसीद श्रीमान जी। सोमदत्त दुकान से बाहर निकलकर एक निर्जन स्थान पर पहुंचा और वह हार उसने एक पेड़ की खो में छिपा दिया।
उसके बाद वह पुनः उसी शराब की दुकान पर पहुँचा। अरे आप आइए आइए, कहिए मैं आपकी फिर क्या सेवा करूँ? सेठ जी, हमारी पत्नी और साली को आपका वह हार बहुत पसंद आया। हमारी साली साहिबा भी उसी तरह का हार लेने की जिद कर बैठी है, इसलिए हमें दोबारा आपकी दुकान पर आना पड़ा। ही ही, अजय श्रीमान, आप ही क्या हमारे यहाँ से जो भी एक बार आभूषण खरीद लेता है वह कभी किसी दूसरी दुकान पर नहीं जाता, बार बार हमें ही सेवा का अवसर देता है। आप बैठिए, मैं अभी आपकी खिदमत में ठीक वैसा ही हार पेश करता हूँ। आहा, लगता है आज लक्ष्मी जी मुझ पर अत्यधिक मेहरबान है। किसी ने ठीक ही कहा है, अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान। बहुत खुश है बेचारा, लेकिन अफसोस जल्दी ही इसकी सारी खुशियाँ हवा में उड़ जाएंगी शीघ्र ही। यह लीजिए श्रीमान, ठीक वैसा ही हार है। बहुत खूब, इसे भी जरा डिब्बे में पैक कर दीजिए। अभी लीजिए। सेठ ने उस हार को एक बक्स में पैक करके सोम को थमा दिया। धन्यवाद सेठ जी, अब मुझे इजाज़त दीजिए। ज़रूर ज़रूर श्रीमान, लेकिन कृपया इसकी कीमत तो अदा करते जाइए। क्या मतलब? कीमत तो मैं आपको पहले ही दे चुका हूँ, पूरे दस हज़ार रुपये। अब आप मुझसे किस बात की कीमत मांग रहे हैं? क्या ले, लेकिन श्रीमान यह तो आपके पहले हार की कीमत थी, इसकी नहीं। क्या बकते हो? पहले मैंने तुमसे कौन सा हार खरीदा है? मैंने तो तुमसे यही हार खरीदा है जिसके पैसे मैंने तुम्हें दे दिए हैं और तुम उसकी रसीद भी लिख चुके हो। खामोश! सेठ ने क्रोध में भरकर तुरंत सोम को बाजू से थाम लिया। तुम धूर्त मक्कार चालाक इंसान मुझे इस तरह नहीं ठग सकते। या तो मुझे मेरा हार वापस करो अथवा इसके पैसे दो। अरे धूर्त, तू मुझे बेईमान कहता है और एक हार के दो दो बार पैसे मांगता है। छोड़ मेरा बाजू, वरना अंजाम ठीक नहीं होगा। सोम की बात सुनकर सेठ का धैर्य जवाब दे गया और अभी तेरा दिमाग ठीक रास्ते पर लाता हूँ बेईमान, धड़ाक। उफ। सेठ का घूसा खाकर सोम जमीन पर गिरा, लेकिन फिर तुरंत ही उठकर वह भी सेठ पर झपटा। बेईमान, आज मैं भी तेरी अकल ठिकाने लगाकर छोड़ूंगा ताकि तू फिर इस तरह किसी को मूर्ख न बना सके। आ। दोनों में झगड़ा और मार पिटाई होते देख पड़ोसी, दुकानदार और राहगीर सभी वहां इकट्ठे हो गए। हार दे या हार की कीमत, वरना तुझे नहीं छोड़ने वाला। अरे बेईमान दुकानदार, एक हार की दो दो बार कीमत मांगता है, मैं तुझे पुलिस के हवाले कर दूंगा। उनके बीच झगड़ा बढ़ता देख देख किसी ने पुलिस को फोन किया और शीघ्र ही पुलिस वहां पहुंच गई। ये तुम दोनों के बीच क्या झगड़ा है? कैसा हंगामा मचा रखा है यहाँ? हुजूर, इसने मुझसे दो हार खरीदे, एक के पैसे दिए हैं, दूसरा मुफ्त में ही ले जाना चाहता है।
यह बेईमान झूठ कहता थानेदार साहब, मैं एक शरीफ आदमी हूँ, इसलिए यह मुझे ठगना चाहता है। मैंने इससे केवल एक ही हार खरीदा है, जबकि यह मुझसे दो हार के पैसे ऐंठना चाहता है। हूँ, मामला कुछ पेचीदा लगता है। सिपाहियों, इन दोनों को कोतवाली ले चलो, वहीं मैं इनसे पूछताछ करूँगा और झूठ और सच का फैसला करूँगा। जो आज्ञा हुजूर। दोनों को कोतवाली लाया गया। हूँ, अब बताओ सेठ की किस्सा क्या है? हुजूर, इस आदमी ने मुझसे एक हार खरीदा, उसकी कीमत देखकर इसने दूसरा खरीद, दूसरी रसीद लिखवाई और चला गया। उसकी कीमत देकर इसने मुझसे रसीद लिखवाई और चला गया। कुछ देर बाद यह दोबारा मेरी दुकान पर आया। सेठ की कहानी सुनकर कोतवाल सोमदत्त की ओर पलटा। क्या रे, क्या सेठ सच कह रहे हैं? यह धोखेबाज बिल्कुल झूठ बोल रहा है कोतवाल जी। मैं परदेसी आदमी हूँ, मेरा इस देश में अपना कोई मिलने वाला भी नहीं जिसे मैं वह पहला हार दूँ। मैंने इस दुकानदार से यही एकमात्र हार खरीदा और इसकी रकम देकर इससे दस हजार की रसीद लिखवा ली। लेकिन जब मैं कुछ और हारों को देखकर वापस जाने लगा तो यह मुझसे इस हार की कीमत दोबारा मांगने लगा। विश्वास न हो तो आप मेरी तलाशी ले लीजिए। मेरे पास इस हार के अलावा न तो कोई दूसरा हार है और न ही पैसे हैं। कोतवाल ने सोम की तलाशी ली। तलाशी में वास्तव में सोम की जेब से एक फूटी कौड़ी भी नहीं निकली और ना ही दूसरा हार निकला। अरे बेईमान सेठ, तू इस शरीफ इंसान पर झूठा दोष मढ़ता है, इसके पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं, फिर यह तेरे पास दूसरा हार खरीदने क्यों आएगा? जा भाग जा यहाँ से, वरना तुझे जेल में सड़ा दूँगा। और कोतवाल ने सर्राफ को डांट फटकार लगाकर सोमदत्त को घर जाने की इजाज़त दे दी। बेचारा सर्राफ रोता धोता अपने घर की ओर चल दिया और सोम हँसी खुशी उस स्थान की ओर जहाँ उसने पहला हार छिपाया था। फिर उसने पेड़ की उस खो से जहाँ पहला हार छिपाया था वह हार निकाला और सीधा अपने घर पहुँचा और दोनों हार अपनी माँ के सुपुर्द कर दिए। उन कीमती हारों को देखकर माँ भी अति प्रसन्न हुई। वाह, अब तो तुम्हें महीनों कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बेटा, बस अब सुंदर सी बहू घर ले आ। वह भी आ जाएगी माँ, बस थोड़ा सा धन और जोड़ने दे। उस रात खा पी कर सोमदत्त आराम से सोआ सोया। अगले दिन सुबह वह उठा और सीधा बाजार में एक हलवाई की दुकान पर पहुँचा। लाला, जरा सेर भर जलेबी तो देना। अभी लो भाया। हलवाई ने एक सेर जलेबी तोलकर सोम को दे दी। यह लो बीस रुपये लाला। बहुत बहुत धन्यवाद भाया। पैसे दे और जलेबी ले सोमदत्त शहर से बाहर की ओर चल पड़ा। शहर से बाहर निकलकर वह सुनसान मार्ग पर पहुँचा। हाँ, यह बबूल का पेड़ शिकार फांसने के लिए ठीक रहेगा। फिर सोमदत्त ने बबूल के पेड़ पर चढ़कर लगभग तीन पाव जलेबी बबूल के कांटों में छेद कर लगा दी। वाह, इस पेड़ पर कितनी सुंदर लग रही हैं यह जलेबियाँ। उसके बाद वह पेड़ से नीचे उतरा और उसी मार्ग पर कुछ आगे चलकर एक स्थान पर बैठकर पाव भरी जलेबियाँ धीरे धीरे कुतर कुतर कर खाने लगा। कुछ देर बाद एक राहगीर जो घोड़ी पर सवार था, वहाँ से गुजरा। अरे भाई, जरा रुकना तो। राहगीर घोड़े से उतरकर सोमदत्त के पास पहुँचा। तुमने मुझे क्यों बुलाया भाई? भाई, तुम्हारे चेहरे से लगता है कि तुम काफ़ी लंबा सफ़र करके आ रहे हो। शायद थके हुए भूखे भी हो। लो थोड़ी सी जलेबियाँ खाओ और कुछ आराम कर लो। राहगीर वास्तव में काफ़ी थका हुआ भूखा था। उसने सोम से जलेबी लेने में कोई आनाकानी नहीं की। भाई, इस निर्जन स्थान पर तुम्हें यह जलेबियाँ कहाँ से मिली? यहाँ तो दूर दूर तक किसी हलवाई की दुकान का नामो निशान तक नहीं। अरे भाई, यह जलेबियाँ मैंने किसी दुकान से नहीं खरीदी, बल्कि पास ही के एक पेड़ से तोड़ कर लाया हूँ। क्या कहा, जलेबियाँ किसी पेड़ पर लगी हुई हैं? हाँ भाई, और वह पेड़ यहाँ से कुछ दूर बाईं ओर है। सुनकर राहगीर मन ही मन प्रसन्न होता हुआ बोला, सुनो भाई, मुझे बड़े जोरों से भूख लगी है, मैं भी अपने लिए जलेबियाँ तोड़ लाता हूँ। क्या तब तक तुम मेरी घोड़ी पर नज़र रखोगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं, लेकिन जरा जल्दी लौटना। राहगीर सिर हिलाकर तुरंत सोम की बताई दिशा की ओर चल पड़ा। शीघ्र ही वह उस बबूल के पेड़ के नीचे जा पहुँचा, जहाँ सोम ने जलेबियाँ लटका रखी थी। वह यहाँ तो वास्तव में जलेबियाँ पेड़ पर लटक रही हैं। सच ऐसा अद्भुत पेड़ मैंने जीवन में आज तक नहीं देखा। फिर राहगीर पेड़ पर चढ़कर जलेबियाँ तोड़ने लगा। है तो थोड़ी, लेकिन मेरा पेट खूब अच्छी तरह भर जाएगा। जब सारी जलेबियाँ तोड़कर वह उस स्थान पर पहुँचा जहाँ सोमदत्त और उसकी घोड़ी को छोड़कर गया था। अरे वह सज्जन कहाँ गया? और मेरा दुल और मेरी दुर्लभ घोड़ी? अरे भाई कहाँ हो तुम? परंतु जब काफ़ी आवाज़ें लगाने और आसपास खोजने के बावजूद भी उसे सोमदत्त और अपनी घोड़ी कहीं नहीं मिली तो उसे यह समझते देर नहीं लगी कि वह ठग के हाथों ठगा गया है। हाय, मैं लुट गया, बर्बाद हो गया। वह ज़रूर कोई ठग था जो जलेबियों का लालच देकर मेरी दुर्लभ घोड़ी ले गया। और वह रोता बिलखता पैदल ही अपने घर की ओर चल पड़ा। इधर सोमदत्त राहगीर को ठग कर उसकी घोड़ी पर सवार हो एक तरफ़ उड़ा चला जा रहा था। अचानक सामने से उसे एक बुढ़िया और एक लड़की पैदल आती हुई दिखाई दी। वाह, कितनी सुंदर लड़की है, माँ को बहुत चाहिए, क्यों न मैं इसे ही अपनी दुल्हन बना लूँ। माई, तुम पैदल चलने के कारण थक गई होगी, इसलिए तुम मेरी घोड़ी पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँगा। नहीं बेटा, मैं इतनी नहीं थकी। हाँ, अगर तुम मेरे साथ उपकार रखना ही चाहते हो, मेरे साथ उपकार करना ही चाहते हो तो मेरी बेटी को थोड़ी दूर तक बिठा कर ले चलो। मेरी बेटी को पहली बार इतनी दूर तक पैदल चलना पड़ रहा है। मुझे कोई ऐतराज़ नहीं है माई, ठहरो, मैं अभी इसे सहारा देता हूँ। तेरा भला हो बेटा।
सोम नीचे उतरा और उसने बुढ़िया की लड़की को जिसका जिस जिसका की नाम शिखा था, सहारा देकर घोड़े पर चढ़ा दिया। उसके बाद वह स्वयं भी घोड़े पर सवार हुआ और बुढ़िया के साथ साथ उसके घर की ओर चल पड़ा। चलते चलते बुढ़िया ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है बेटा? मुझे जवाई बाबू कहते हैं माई। कहने के साथ ही सोमदत्त ने घोड़ी को ऐड लगाई और उसे सरपट अन्य दिशा में दौड़ा दिया। अपनी लड़की को इस तरह भगा लिए जाते देख बुढ़िया चीखने चिल्लाने लगी, हाय राम, अरे कोई पकड़ो उसे, जवाई बाबू मेरी लड़की को भगाए लिए जा रहा है। बुढ़िया की चीख पुकार सुनकर कुछ आते जाते लोग उसके इर्द गिर्द एकत्रित हो गए। क्या हुआ माई, तुम इस तरह क्यों चीख चिल्ला रही हो? अरे कोई मेरी बेटी को बचाओ, वह जवाई बाबू का बच्चा मेरी बेटी को ज़बरदस्ती भगा कर ले गया है। अरे तो इसमें रोने धोने की क्या बात है माई, उसे तुम्हारा जवाई लाल ही तो ले गया ले गया है, कोई दूसरा नहीं। जाओ माई, जाकर आराम से अपने घर सो। भला पति अपनी पत्नी को अपने साथ नहीं ले जाएगा तो और कौन ले जाएगा? बुढ़िया ने लोगों को काफ़ी समझाने की कोशिश की, लेकिन किसी ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और सब उसे पागल समझकर हँसते हुए वहाँ से चले गए। बेचारी बुढ़िया केवल अपना सर धुन कर रह गई। शिखा को लेकर सोम सीधा अपने घर अपनी माँ के पास पहुँचा। माँ, तुम हमेशा बहू के लिए कहती थी ना, लो मैं अब तुम्हारे लिए सुंदर सी बहू ले आया हूँ। आह, कितनी सुंदर है, मेरी सारी चिंताएँ दूर हो गई। बेटा, आज मुझे एक वचन और दो। बोल माँ, क्या वचन चाहती है तू? मुझे यह वचन दे कि आज से तू कभी ठगी और बेईमानी नहीं करेगा और हमेशा एक नेक इंसान की तरह मेहनत और मजदूरी करके हम सब का पेट भरेगा। ठीक है माँ, मैं तुम्हें यह वचन भी देता हूँ। शिखा को भी मन ही मन सोमदत्त भाग गया था, इसलिए उसने सोमू से इसलिए उसने सोम से विवाह करने में कोई आनाकानी नहीं की और सोम उससे विधिवत विवाह कर एक नेक इंसान की तरह मेहनत मजदूरी करके माँ और पत्नी के साथ आनंदपूर्वक जीवन व्यतीत करने लगा। समाप्त दोस्तों, ये इतनी है। ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।